तो पिछले एपिसोड में moon demon king princess Yui को लेने के लिए आ गया था, जबकि उधर हाओचेन अपनी पूरी टीम के साथ में हाउलिंग केव के तरफ जा रहा होता है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि हाओचेन अपनी पूरी टीम के साथ में इसके लिए रेडी हो गया था, जहां पर वे प्रिंसेस यूई के दिए हुए ड्रेस को पहन रहे होते हैं। और फिर हाओचेन इनसे बताता है कि डीमन हंटिंग टावर के इन्फॉर्मेशन के अनुसार हमें हाउलिंग केव तक पहुंचने के लिए अभी भी दो दिन का टाइम लगेगा। और अब इस तरह से वे सभी यहाँ से आगे की तरफ जाने लगे थे। तभी रास्ते में हम देखते हैं कि इनके आसपास में बहुत सारे डीमन होते हैं, लेकिन असल में क्योंकि इनके पास में मून डीमन का ड्रेस था, जिसके वजह से वे सब इनके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते और इसके अलावा वे इनको रोकने की हिम्मत भी नहीं कर रहे थे। लेकिन इसके बाद भी हाओचेन अपनी टीम से पूरी तरह से अलर्ट रहने के लिए कहता है, क्योंकि इनके साथ में यहाँ पर किसी भी समय कुछ भी हो सकता था। अब इसी तरह से हम देखते हैं कि वो अपनी टीम के साथ में आगे बढ़ते हुए एक बहुत ही ऊंची पहाड़ी के पास में आ गया था, जहाँ पर इनके ऊपर से कुछ डीमन फ्लाई कर रहे होते हैं, लेकिन वे इनके ऊपर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। तभी हाओचेन अपनी टीम से कहता है कि अब मैप के पास में बहुत ही कम एनर्जी बची हुई है, जिसके वजह से हम इसका यूज ज्यादा टाइम के लिए नहीं कर पाएंगे और फिर इसीलिए हो सकता है कि हाउलिंग केव के लोकेशन को हमें खुद ही खोजना पड़े। लेकिन तभी इसी बीच इनको सामने से कुछ डीमन के आने की आवाज सुनाई देती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन अपनी टीम के साथ में यहीं पर रुक गया था और फिर इनको पता चलता है कि यहाँ पर तो डीमन का एक बहुत बड़ा ग्रुप आ रहा है, जिनके बातों से इनको क्लियर हो जाता है कि वे सभी असल में हाउलिंग केव के तरफ ही जा रहे थे और इसके अलावा वे सब वहाँ से किसी ट्रेजर को लाने के बारे में बात कर रहे थे। तभी यह देखते ही हान्यू कहने लगता है कि ये तो डीमन क्लैन के लोग हैं और इसके अलावा वे सभी तीस के ग्रुप में हैं। इसी के साथ इनको पता चलता है कि इनका लीडर लेवल सिक्स में है, जबकि उसके अलावा बाकी सभी लेवल फाइव में हैं। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वे सब इनके ऊपर अटैक कर देना चाहते थे, लेकिन तभी हाओचेन इनको रोकते हुए कहता है कि अभी हमें जल्दीबाजी करने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि वे सभी भी हाउलिंग केव के तरफ ही जा रहे हैं और इसीलिए तुम सभी अब केवल मेरे कमांड को फॉलो करना। जिसके बाद हम देखते हैं कि वे सभी भी इसकी बात मानने के लिए रेडी हो जाते हैं और फिर वे अचानक से दौड़ते हुए इनके सामने आ जाते हैं। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि उन डीमन का लीडर यहाँ पर नहीं रुकना चाहता था और फिर कहने लगता है कि किंग के मिशन को कंप्लीट करना हमारे लिए सबसे जरूरी है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हाओचेन इनके सामने आकर इनको रुकने के लिए कहता है, जिसके वजह से इनको यहाँ पर रुकना पड़ता है। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि हाओचेन इनके ऊपर गुस्सा भी होने लगा था और फिर इनसे कहने लगता है, क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता कि यहाँ पर मून डीमन क्लैन है? लेकिन इस पर वो डीमन लीडर उससे कहता है कि तुम हमारे ऊपर क्यों चिल्ला रहे हो, क्योंकि यह तो असल में हमारे ही डीमन क्लैन की टेरिटरी है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वो ऐसी बातें करके हाओचेन के पास में जाने लगा था, लेकिन तभी हाओचेन उससे कहता है कि पीछे हट जाओ और क्या तुम्हें लगता है कि तुम्हारी गंदी बॉडी हमारे इतने नजदीक में आने के लिए काबिल है? लेकिन अब इसकी ऐसी बात सुनकर वो डीमन लीडर भी इस पर गुस्सा हो जाता है और फिर उनसे कहने लगता है कि अगर तुम सभी मून डीमन क्लैन से हो तो क्या हुआ, क्योंकि वैसे भी मैं डीमन लॉर्ड किंग का सबसे अच्छा जनरल हूँ और मैं इसके बारे में अपने डीमन लॉर्ड किंग को जरूर रिपोर्ट करूंगा।
लेकिन तभी इसकी बात सुनते ही हाओचेन अपने पास वाले टोकन को इसके पास में दे देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि इसे देखते ही वो डीमन लीडर इस बात से काफी डर गया था और फिर इसी के साथ वो कांपते हुए इनके सामने घुटने भी टेक देता है। इसके बाद वो उससे कहने लगता है, मैंने उम्मीद नहीं किया था कि तुम मून डीमन गॉड अगेरस के इतने क्लोज हो। और अब इस तरह से वो इनके सामने इनकी बात मानने के लिए रेडी हो गया था और इसी के साथ वो कहने लगता है कि मेरी गंदी बॉडी सच में तुम्हारे पास में आने के लिए काबिल नहीं है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हाओचेन और उसके टीम के लोग भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गए थे और इनको समझ में नहीं आ रहा था कि अचानक से उस डीमन लीडर को क्या हो गया। फिर हाओचेन को पता चलता है कि प्रिंसेस यूई ने उसे जो टोकन दिया था वो असल में मून डीमन गॉड का टोकन है, जिसके वजह से हम देखते हैं कि हाओचेन इस बात से काफी परेशान होने लगता है और फिर सोचने लगता है कि आखिरकार मून डीमन गॉड के साथ में उसका क्या रिलेशन है। तभी वो डीमन लीडर हाओचेन से कहने लगता है कि मेरे कबीले के कुछ मेंबर खतरे में हैं और इसी वजह से हम उनको बचाने के लिए जल्दीबाजी में थे और इसीलिए अगर ऐसा नहीं होता तो हमने आपको ऑफर नहीं किया होता। तब उसकी बात सुनकर हाओचेन उससे पूछता है कि क्या तुम हाउलिंग केव की तरफ जा रहे हो, जिसके बाद हम देखते हैं कि इस बात से वो डीमन लीडर काफी हैरान हो गया था और फिर वो हाओचेन से कहता है कि इसके बारे में तुम कैसे जानते हो। तब इस पर हाओचेन उससे कहता है कि इस दुनिया में ऐसी कोई भी चीज नहीं है जिसके बारे में मून डीमन क्लैन को पता ना हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसकी बात सुनकर वो डीमन लीडर काफी परेशान हो गया था, लेकिन आखिरकार अब वो भी इसके बारे में कुछ नहीं कर सकता था। लेकिन तभी हाओचेन लिन सिन की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि हमारे प्रिस्ट ने हाउलिंग केव के लोकेशन के बारे में पता लगा लिया है। जिसके बाद हम देखते हैं कि अब लिन सिन भी इनके सामने बहुत ही फनी तरीके से एक्टिंग करने लगा था और फिर इसके बाद वो मून डीमन क्लैन के जैसे पावर का यूज करते हुए एक फिनिक्स को यहाँ पर बुला लेता है और फिर इसे गलत डायरेक्शन में भेजते हुए कहता है कि यही हाउलिंग केव का रास्ता है। लेकिन अब इसके वजह से वह डीमन लीडर थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था और फिर वो अपने पास वाले मैप को देखते हुए कहता है कि हाउलिंग केव तो इधर है। तब हाओचेन उस पर गुस्सा होते हुए कहता है कि क्या तुम्हें मून डीमन क्लैन के ऊपर यकीन नहीं है और क्या तुम हमारी बात नहीं मानना चाहते, क्योंकि हम तो असल में इस तरीके से तुम्हारी मदद करना चाहते थे। जिसके बाद हम देखते हैं कि आखिरकार वो डीमन लीडर इसकी बात मानने के लिए रेडी हो गया था और फिर वो इसके लिए इनको thank you बोलकर यहाँ से जाने लगता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हाओचेन अपने लोगों से इनके ऊपर अटैक करने के लिए इशारा करता है, जिसे देख अब सब लोग भी इसके लिए पूरी तरह से रेडी हो गए थे और फिर वे देखते ही देखते इन डीमन के ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इसमें सीमा सियान को सबसे ज्यादा मजा आ रहा था और फिर वो कहने लगता है कि अब तक का यह कमांड सबसे ज्यादा कूल है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओयू भी अपने केवोस एलिमेंट का यूज करने लगता है, जिसके वजह से वे डीमन अब इसके सामने कुछ भी नहीं कर पाते और इस तरह से उनका डार्क एलिमेंट उनके बॉडी से अलग हो रहा था। वहीं दूसरी तरफ सीमा सियान अपने हैमर का यूज करके डीमन लीडर के ऊपर अटैक करने की कोशिश करता है, लेकिन डीमन लीडर ने इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लिया था और फिर इसी के साथ वो अपने पावर का यूज करके इसे पीछे की तरफ भेज देता है। अब इसी के साथ हम देखते हैं कि वो सीमा सियान के ऊपर काफी गुस्सा भी हो गया होता है और वो अपने पावर का यूज करके इसे मारने के लिए भी आ गया था।
लेकिन तभी यह देखते ही हाओचेन अपने होली स्पिरिट फर्नेस के पावर का यूज करता है और इस तरीके से उसने इसके अटैक से सीमा सियान को बचा लिया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि बाकी लोग भी इस बात से पूरी तरह से हैरान हो गए थे, क्योंकि अगर इस बार हाओचेन ने सीमा सियान को नहीं बचाया होता तो वो डीमन लीडर के अटैक में बहुत ही बुरे तरीके से इंजर्ड हो जाता। लेकिन अब हाओचेन डीमन लीडर से कहता है कि तुम्हारा ओपोनेंट मैं हूँ और अब इस तरह से इनके बीच में बहुत ही शानदार फाइट होने लगी थी। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वो अकेले ही डीमन लीडर के साथ में फाइट करने लगा था और वो अपने बाकी साथियों को ऑर्डर देता है कि तुम इनके ऊपर अटैक करते रहना और ध्यान रखना कि कोई भी यहाँ से जिंदा बचकर वापस ना जा पाए। जिसके बाद हम देखते हैं कि लिसिन भी अब इनके साथ में फाइट करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गई थी और उधर वेंग युआन भी अपने जाइंट शील्ड का यूज करके इनके ऊपर अटैक कर रही होती है। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके वजह से डीमन का ग्रुप इनका कुछ भी नहीं कर पाता और इस तरह से वे सभी इनके साथ में बहुत ही शानदार तरीके से फाइट करने लगे थे। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वे डीमन भी इस बात से इनके ऊपर गुस्सा हो गए होते हैं और वे एक साथ में हाओचेन के साथियों के ऊपर अटैक करना चाहते थे। लेकिन तभी यह देखते ही लिनसिन अपने पावर का यूज करके इनके चारों तरफ एक शील्ड बना देता है, जिसके वजह से वे डीमन अब इनका कुछ भी नहीं कर पाते और इस तरह से उसने इनको बहुत ही आसानी से बचा लिया था। इसके अलावा हम देखते हैं कि हाओचेन के साथ वाले बाकी लोग भी इनके साथ में शानदार तरीके से फाइट कर रहे थे और फिर वो देखते ही देखते इन सारे डीमन को मार भी देते हैं। अब इस तरह से हम देखते हैं कि यहाँ पर केवल लेवल सिक्स वाला डीमन लीडर ही जिंदा बचा हुआ था, जिसके बाद वो इनसे कहता है कि इसके लिए तुम्हें कीमत चुकानी पड़ेगी और इतनी बात कहने के बाद वो हाओचेन के ऊपर अटैक करने के लिए आ जाता है। लेकिन अब यह देखते ही हाओचेन भी इसका सामना करने के लिए रेडी हो गया था और इसके अलावा अब इसकी मदद करने के लिए सैर भी यहाँ पर आ गई होती है, जो कि अपने पावर का यूज करके बहुत ही फास्ट स्पीड से डीमन लीडर के ऊपर अटैक करने लगी थी। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि वो डीमन लीडर इनके सामने कुछ भी नहीं कर पाता और फिर वे दोनों एक साथ मिलकर इसे बहुत ही आसानी से हरा भी देते हैं। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओचेन अपने मिरेकल स्वॉर्ड के दोनों एट्रीब्यूट को एक साथ में यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है, जिसके वजह से वो डीमन लीडर और भी बुरे तरीके से जख्मी हो गया था। लेकिन तभी इसी बीच सैर भी अपने ओवरलॉर्ड वाले पावर का यूज करने के लिए रेडी हो जाती है और फिर वो इसका यूज करके डीमन लीडर के ऊपर अटैक कर देती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो डीमन लीडर इसके अटैक से खुद को नहीं बचा पाता और आखिरकार वो इस तरह से यहाँ पर मारा जाता है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि हाओचेन ने इसके पास वाले मैप को हासिल कर लिया था, जिसके बाद वो अपने सभी लोगों से कहता है कि सबसे पहले तुम बैटलफील्ड को पूरी तरह से साफ कर दो, क्योंकि अगर ये डीमन का ग्रुप अपने साथियों की मदद करने के लिए जा रहा था तब इसका मतलब यह है कि डीमन के और भी ग्रुप यहाँ पर आ सकते हैं और इसीलिए हमें जितनी जल्दी हो सके हाउलिंग केव को खोजना होगा। इसके बाद हम देखते हैं कि वे सभी मैप की मदद से हाउलिंग केव के तरफ जाने लगे थे और फिर इसके कुछ समय के बाद वे केव के पास में भी आ जाते हैं। लेकिन हम देखते हैं कि वो केव बहुत ज्यादा खतरनाक दिखाई दे रहा था, लेकिन इसके बाद भी वे सब इसके अंदर जाने के लिए रेडी हो जाते हैं और फिर वे एक एक करके वे सब नीचे भी आ गए थे।
लेकिन तभी अचानक से हम देखते हैं कि इनके तरफ काफी तेज हवा आने लगती है, जिसे देख वे समझ गए थे कि यहाँ पर जरूर कोई गड़बड़ है। और फिर वो तेज हवा कुछ समय के बाद अपने ही आप गायब ही हो जाती है। तो अब इसका अगला पार्ट भी कुछ देर में अपलोड हो जाएगा। लेकिन अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो भी जरूर देख लेना।